ममता की हीरोइन ने संदेशखाली की पीड़िता पर उठाए सवाल। रचना बनर्जी ने अपने बयान से मचाया हड़कंप। नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF News, आपके साथ मैं हूं Namrata. एक तरफ संदेशखाली का मुद्दा शांत होने का नाम नहीं ले रहा और दूसरी तरफ ममता के नेताओं को इस पर बयानबाजी करने में जरा भी शर्म नहीं आ रही। एक से बढ़कर एक बयान देकर ये नेता अपनी तो किरकिरी करा ही रहे हैं, साथ ही साथ ममता सरकार की भी फजीहत करा रही हैं। अब देखिए, TMC के गुंडे शाहजहां शेख के समर्थन में खुद एक महिला और हुगली से टिकट पाने वाली रचना बनर्जी ने बड़ा बयान दिया। पेशे से हीरोइन रही मोहतरमा संदेशखाली की पीड़ित महिलाओं पर ही सवाल उठा रही हैं, उनसे पूछ रही हैं, हम कैसे मान लें कि आपके साथ कुछ गलत हुआ है। उन्होंने कहा, ये जो महिलाएं खुद को पीड़ित बता रही हैं वो वास्तव में पीड़ित हैं भी या नहीं, ये हम कैसे मान लें। अब सोचिए, रचना बनर्जी खुद एक महिला होकर अगर इस तरह का बयान दे रही हैं तो फिर इनसे और क्या ही उम्मीद की जाए। और फिर बाकी mamata banerjee ने तो पहले से ही आंख पर पट्टी बांध रखी है। सत्ता का नशा ममता पर इस कदर हावी है कि ना उन्हें रोहिंग्या देश के लिए खतरा दिखते हैं, ना दूसरे देशों से आए घुसपैठिए उन्हें दिखते हैं। संदेशखाली समेत अलग अलग जगहों पर महिलाओं के साथ हो रहा अत्याचार भी उन्हें नजर नहीं आता, और जब उन्हें नजर नहीं आता तो फिर उनसे जुड़े लोगों को कैसे आएगा, फिर चाहे वो महिलाएं ही क्यों ना हो। रचना बनर्जी पर इस बार TMC ने हुगली सीट से दाव लगाया है। ये मैडम लोगों की क्या ही समस्याएं सुनेंगी, आप अंदाजा लगा सकते हैं। उन्होंने बयान देते हुए क्या कहा वो भी सुन लीजिए। जो नेता लोग संदेशखाली को लेकर बड़ी-बड़ी बातें कर रही हैं, उन्हें वहां की महिलाओं से बात करनी चाहिए। उनकी पहले बात सुनो और फिर बोलो। हर कोई यौन उत्पीड़न की बात नहीं कह रहा है। हमें कैसे पता चलेगा कि जो लोग पीड़ित होने का दावा कर रही हैं वो असली पीड़ित हैं? पहले गवाहों के बयानों को वेरीफाई करना होगा और पता करना होगा कि क्या ऐसी घटनाएं वाकई में हो भी रही हैं या फिर नहीं। अगर ऐसी घटनाएं हुई ही हैं तो उन्हें ठीक करने के लिए हमारे पास ममता दीदी हैं। बताइए जरा, ये मैडम किस ममता दीदी की बात कर रही हैं जो खुद संदेशखाली की पीड़िताओं का दर्द सुनने के बजाय इसे छोटी मोटी घटना करार देती हैं। हुगली सीट से मैदान में उतरने जा रही रचना के बयान पर बीजेपी की मौजूदा सांसद लॉकेट चैटर्जी ने करारा जवाब दिया है। एक्स पर लॉकेट चैटर्जी ने एक बड़ा लंबा चौड़ा सा पोस्ट लिखा जिसमें वो लिखती हैं, हुगली से TMC कैंडिडेट ही संदेशखाली में महिला उत्पीड़न के दावों को खारिज कर रही हैं, जिससे उनकी विश्वसनीयता पर संदेह पैदा होता है। माताओं, पत्नियों और बेटियों से दुर्व्यवहार की कई गवाही के बावजूद तृणमूल नेता अज्ञानता का बहाना करते हुए आंखें मूंद रही हैं। चौंकाने वाली बात यह है कि पीड़ितों ने खुद बताया है कि कैसे तृणमूल नेता रात की आड़ में बेखौफ होकर यौन उत्पीड़न जैसे जघन्य कृत्य करते हैं, फिर भी पार्टी बेशर्मी से किसी भी गलत काम से इनकार करती है। अगर कुछ नहीं हुआ तो शेख शाहजहां को निलंबित क्यों किया गया? उन्होंने TMC को पाखंडी करार दिया और रचना बनर्जी को भी Bengal की मुख्यमंत्री उत्पीड़न को स्वीकार करती हैं ये बात कही, लेकिन अपनी पार्टी की भूमिका पर चुप्पी साध लेती हैं, ये भी लॉकेट चैटर्जी जिक्र करती हुई नजर आई। इसकी वजह से पीड़ितों को न्याय नहीं मिल पा रहा। उन्होंने कहा, TMC के शासनकाल में Bengal की महिलाओं को लगातार उत्पीड़न सहना पड़ता है, जबकि तृणमूल नेता बेशर्मी से मुआवजे के रूप में मात्र पांच सौ रुपए की पेशकश करते हैं। पूरे Bengal के साथ साथ हुगली की महिलाएं भी महिला विरोधी तृणमूल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने का संकल्प लेती हैं, जिससे उनकी सत्ता से शीघ्र विदाई सुनिश्चित हो सके। बहरहाल रचना बनर्जी के बयान पर बीजेपी आक्रामक है। कहीं ऐसा ना हो ये बयान देना रचना के साथ साथ पूरी TMC को भारी पड़ जाए। फिलहाल आप इस खबर को लेकर क्या राय रखते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं।